ठीक है।
हेलो अस्सलाम वालेकुम कैसे हैं आप सब?
अस्सलाम वालेकुम welcome back to our channel. कैसे हैं आप सब लोग?
वी होप कि आप लोग अच्छे होंगे और अपने अपने लाइफ में मज़े कर रहे होंगे। तो काफ़ी दिनों के बाद आज फिर से हम लोग आप लोगों के सामने आए हैं एक नई सी टॉपिक लेके। और एक्चुअली ये टॉपिक नहीं है बेसिकली ये क्या है कि मतलब हम लोग ऑब्ज़र्व कर रहे थे थोड़ा सा यहाँ पे कि क्या कैसा चल रहा है यहाँ पे क्या है नहीं है। ठीक है तो इस वजह से कुछ ऑब्जर्वेशन है जो कि हम लोग आप, आपके साथ शेयर करेंगे हमारी इस वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो सबसे पहले बात करना चाहेंगे कि जैसे जो लोग यहाँ आए हैं अभी स्टूडेंट वीज़ा पे या फिर जो आने वाले हैं तो उन लोग सोचते हैं कि यहाँ आके हम लोग स्टडी तो करेंगे करेंगे पर साथ में जॉब का भी देखेंगे। तो अभी हम लोग कैसा फेस कर रहे हैं कि आए दिन इनके भी स्टोर में, मेरे भी स्टोर में लोग, स्टूडेंट लोग आते हैं जो अभी जनवरी इनटेक में आए हैं, उन लोगों की जॉब अभी तक नहीं लगी है, क्योंकि बल्क में स्टूडेंट यहाँ पे आते हैं और यहाँ पे जो भी जॉब जहाँ पे भी है, कोई वेयर हाउस है, कहीं भी है, तो अगर जितना उनको नीड होता है वहाँ पे वो पूरा हो जाता है, फुलफ़िल हो जाता है। और बाकी के जो होते हैं वो बेचारे फिर इधर उधर भटकते हैं जो जिनको नहीं मिलती है जॉब। तो जॉब मिलना भी यहाँ पे इतना इजी टास्क नहीं है। आप लोग को सब कुछ जानकारी लेनी चाहिए, आप कहाँ जा रहे हैं, क्या वहाँ पे है, और रेफरेंस के थ्रू भी जॉब लग जाती है, वो भी बहुत अच्छी चीज़ है, है ना।
बिल्कुल। तो ये है कि देखिए जॉब जैसे कि हिना ने बताया कि जॉब्स है मार्केट में, ऐसा नहीं कि जॉब बिल्कुल भी नहीं है। तो बट एक लिमिट होता है हर जगह का। काफ़ी बड़े बड़े वेयर हाउस होते हैं जहाँ पे 200-300 एम्प्लॉयज़ काम कर रहे होते हैं। ऐसा ऐसा वेयर हाउस बहुत है यहाँ पे, प्लस रेस्टोरेंट्स हैं, बहुत सारे ब्रांड्स हैं। बट ये है कि हर जगह का एक लिमिट होता है एम्प्लॉयज़ का। और हमारे स्टूडेंट जो ऑलरेडी पहले से आ रखे हैं वो तो काम कर ही रहे हैं, प्लस हर इनटेक में नए स्टूडेंट नए बंच आ जाते हैं, तो उन लोग को भी प्रॉब्लम होती है। तो ये सब का प्रॉब्लम का सॉल्यूशन जो है हम लोग थोड़ा मिल के डिस्कस करके निकाला है। तो चलिए ये सॉल्यूशन पे बात करते हैं कि ये सॉल्यूशन कैसे, मतलब इस पे काम कैसे किया जाए।
सबसे पहले बताना चाहेंगे कि Canada में जो है सबको पता है इन्फ्लेशन चल रहा है। अभी पिछले हफ्ते हमने एक सामान लिया था, उसका प्राइस इस हफ्ते <laughs> देखेंगे, कंपेयर करेंगे तो ज़्यादा होगा। हम लोग को खुद पता नहीं है कि कौन सी चीज़ का रेट बढ़ रहा है, कौन सा कम हो, कम तो खैर नहीं हो रहा है, बढ़ ही रहा है।
बिल्कुल नहीं हो रहा।
और सैलरी अगर देखें तो मिनिमम वेज पे ही होते हैं, तो उसमें हम सिर्फ सरवाइव कर सकते हैं।
तो ये है कि लाइक आप मिनिमम, आप आपकी जॉब लगी है, अच्छी बात है, मिनिमम वेज पे ही लगेगी जहाँ तक ज़्यादा चांसेस होता है। तो उस जॉब को आप अपना कंफर्ट जोन मत बना लेना कि हाँ काम चल रहा है, इससे अपना सारा एक्सपेंसेस कवर हो जा रहा है तो बस चलते रहें इसी पे। तो ये बहुत बड़ी गलतफहमी होती है लोगों की कि जहाँ पे हैं वहीं पे सुखी हैं, अब बस इसी को कैरी फॉरवर्ड करना है। नहीं, ये चाहे आप ये कहीं पे भी हो, अपना कंफर्ट जोन से अगर आप जब तक आप बाहर नहीं निकलोगे तब तक आपको सक्सेस उतना जल्दी नहीं मिलेगी। ठीक है, तो अपना जो लेबर जॉब है, जो मिनिमम वेज वाला जॉब है, उसको आप कंटिन्यू करें, बाकी उसके साथ साथ आप अलग कोई स्किल पे भी वर्क करें। तो इसी के साथ हमारा नेक्स्ट पॉइंट यही है कि आपको अपने स्किल पे बहुत ज़्यादा वर्क करना है। यहाँ पे लेबर जॉब का बहुत ज़्यादा डिमांड है। Labour in the sense like plumbing हो गया, गराज में काम करने वाले हो गए, जैसे कि आप पिछली वीडियो में भी हम लोगों ने बहुत सारे बात ये चीज़ बोला है, डिस्कस किया है। तो यहाँ पे अगर आप बैक होम कंट्री में रहते रहते अगर आप ये सब चीज़ पे काम करें तो यहाँ पे ये सब चीज़ का बहुत ज़्यादा डिमांड है, ठीक है। अच्छे खासे पैसे मिलते हैं ये सब जॉब वालों को। तो यही है कि अगर आप जब तक आपके पास हाथ में टाइम है तब तक आप अपने स्किल पे काम करें। कोई काम यहाँ पे छोटा बड़ा नहीं है, जितना काम, मैं तो ये कहूँगा कि काम अगर छोटा है तो यहाँ पे पैसे ज़्यादा है।
तो अगर आपने अपना कोई भी कॉलेज चूज़ किया है तो आप कोशिश करें कि वो देसी एरिया ना हो, जहाँ पे देसी लोग कम हों, क्योंकि देसी लोग ज़्यादा होंगे तो जॉब लगने के चांसेस भी कम होंगे। और आपके और सबसे एक बात मैं बोलना चाहूँगी कि अगर आप स्टार्टिंग में आए हैं तो किसी देसी के यहाँ काम कर रहे हैं तो कीजिए, नो डाउट आपको, क्योंकि आपको आगे का भी सोचना है, बट वहाँ पे रहने का मत सोचिएगा, क्योंकि देसी लोग आपको बहुत परेशान कर देंगे और वो सेटिस्फाई नहीं होंगे।
मत सोचना।
आप कितना भी काम करेंगे वो सेटिस्फाई कभी नहीं होंगे।
कभी नहीं,
तो आप अपना भी सोचिएगा, अगर वो अपना सोच रहे हैं तो आप भी अपना सोच के चलिएगा।
बिल्कुल।
तो कोशिश कीजिएगा कि देसी एरिया में ना जाएं।
तो ये है कि जब भी आप आओ तो बड़े शहर का नाम देख के कि ये ब्रैम्पटन है या टोरंटो है या मिसिसागा है, तो ये सब शहर से जितना दूर रहोगे आप तो उसके उतना आपके लिए बेनिफिट है, ठीक है। जितना आप दूर रहोगे उतना आपका एक्सपेंसेस भी कम होता है, लिविंग कॉस्ट कम हो जाता है, ठीक है। और प्लस कॉलेज के लिए आप ट्रैवल कर लो, कॉलेज का ट्रैवल करने का प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन आप जहाँ सेटल होगे वो थोड़ा कोशिश करना दूर सेटल हो, क्या जहाँ आप रहोगे वहाँ पे आपको जॉब भी आसानी से मिल जाएगी और आपका एक्सपेंसेस भी लो होगा। तो ये दोनों चीज़ आपको हेल्प करेगी आपके ग्रोथ में, राइट, आपके सेविंग में। तो जिस सेविंग से आपको कॉलेज का फीस भरना है, तो सिर्फ बड़े शहर का नाम से आप नहीं जाना, ये सोचना कि जितने पीछे जाओगे आप किस मकसद से आ रहे हो, आप अपना मकसद नहीं भूलना है, ठीक है। तो जितना आप थोड़ा छोटे शहर में रहोगे उतना आपके लिए बेनिफिट है। देखिए आपको जॉब्स हर जगह मिल जाएगी, बड़े शहर में भी जॉब मिलेगी, छोटे शहर में भी जॉब मिलेगी। और हाँ, ये सच है कि बड़े शहर में आपको अपॉर्चुनिटी ज़्यादा है, लेकिन पब्लिक भी ज़्यादा है वहाँ पे, ठीक है। ये चीज़ ध्यान देना, पब्लिक भी बहुत ज़्यादा है, एक्सपेंसेस भी ज़्यादा है, लिविंग कॉस्ट ज़्यादा है।
और एक्सपेंसेस भी ज़्यादा है।
जो सबसे ज़्यादा मतलब कॉस्ट है वो घर का कॉस्ट है, वो वहाँ पे ज़्यादा, बहुत ज़्यादा होगा। जितना आप थोड़ा दूर में रहोगे उतना लिविंग कॉस्ट आपका कम होगा और आप उस पैसे को आप कहीं और इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है, अपने पर्सनल केयर के लिए, अपने कॉलेज के लिए। लेकिन ये सब चीज़ जो है आपको हेल्प करेगी। आप ऐसे जगह चूज़ करो, आप हाँ अपने एजेंट के बोलने पे नहीं जाना कि हमारा एजेंट बोल रहा है ये कॉलेज में ले लो, वो कॉलेज में ले लो, नहीं, आपको अपना खुद रिसर्च भी करना है कि कौन सा चीज़ आपको अब बेटर है आपके लिए, ठीक है। जब आप आ ही रहे हो इतना पैसा लगा के तो थोड़ा और रिसर्च करो, अपने दोस्तों से पूछो यहाँ पे उनका लाइफ यहाँ पे कैसा चल रहा है, कहाँ पे उन लोग रह रहे हैं। नेट पे आजकल सब चीज़ मिल जाता है, हर अलग-अलग सिटी का लिविंग कॉस्ट आपको मिल जाएगा नेट पे। तो ये सब चीज़ रिसर्च करो आने से पहले, और अपना प्लान खुद करो, राइट। यहाँ पे जहाँ पे लाइक बहुत बड़ा कॉलेज है तो वहाँ पे स्टूडेंट भी बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, तो जितनी ज़्यादा पब्लिक है उतना ज़्यादा कंपटीशन है, राइट। तो आपको कंपटीशन को कम करना है, तो ऐसे जगह आपको रहना है जहाँ पे आप अपना भी सर्वाइव कर पाओ और आगे का भी आप अपना सोच सको। ये मैं अपने ही पर्सनल एक्सपीरियंस हमेशा ही शेयर करता हूँ, लाइक कि मैं जैसे फास्ट फूड इंडस्ट्री में हूँ तो बहुत सारे रेज्यूम्स आते हैं, लेकिन क्या करें अब वही जैसे मैंने बताया, हिना ने जैसे बताया कि हर एम्प्लॉयर का एक लिमिट होता है कि इतने ज़्यादा से इतना ज़्यादा एम्प्लॉयज़ रख सकते हैं, उससे ज़्यादा नहीं रख सकते, क्योंकि यहाँ पे लेबर कॉस्ट बहुत बहुत ज़्यादा हाई है। ठीक है, अगर आप बिज़नेस कर रहे हो या कोई भी बिज़नेस कर रहा है तो उनको पता है कि यहाँ पे लेबर लेबर कॉस्ट कितना ज़्यादा हाई है। जो ओनर होते हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करते हैं कि अपना लेबर को बचाने का खुद काम करते हैं, लेबर को बचाने के लिए, जो एक स्टोर दो स्टोर लाइक हैंडल कर रहे हैं, अपना खुद का बिजनेस अगर कर रहे हैं तो वो खुद सुबह से शाम तक लगे रहते हैं ताकि एक बंदे का तो पैसा उनको बच जाए। यहाँ पे लेबर कॉस्ट बहुत ज़्यादा हाई है, प्लस और यही यही रीज़न है कि आदमी कम से कम एम्प्लॉय रखता है काम करने के लिए। तो ये सब चीज़ आपको पता चलेगा, आप जैसे आओगे यहाँ पे तो आप...
तो ये हमारा ऑब्जर्वेशन था यहाँ पे अब तक का, तो ये हम आपसे शेयर करना चाहते थे, आप लोग को भी बताना चाहते थे कि यहाँ पे आने के बाद लाइफ इजी नहीं है और इतनी जल्दी सेट भी नहीं होती, वो आपको खुद करनी होगी।
बिल्कुल।
बहुत स्ट्रगल है। आज ही की बात है, आज हम एक रेस्टोरेंट में गए थे, वहाँ पे एक लड़की थी, वो इतने बड़े रेस्टोरेंट में खुद सर्व कर रही थी, ऑर्डर ले रही थी, खुद अकेले वो कर रही थी। हालांकि वो किसी के अंडर काम कर रही है, बट यहाँ पे यही है कि आप आओगे तो आपको सोच के चलना है कि आपको बहुत काम करना पड़ेगा।
नहीं, कम से कम बीस टेबल था वो रेस्टोरेंट में, बीस टेबल में एक अकेली लड़की, वो भी लड़की कैनेडियन लड़की थी, देसी लड़की नहीं थी, कैनेडियन लड़की थी। एक लड़की अकेले, वो हम लोग ये सब ऑब्जर्व कर रहे थे कि एक लड़की अकेले यहाँ भाग रही है, वहाँ भाग रही है, ऑर्डर भी ले रही है, कैश भी कर रही है, वो भी सर्व करने वाला है, वो सेल्फ सर्विस नहीं था, हाँ फाइन डाइनिंग था, सेल्फ सर्विस नहीं था ये, ठीक है, ये फाइन डाइनिंग रेस्टोरेंट था।
फाइन डाइनिंग था,
तो वो उसे टेबल पे जाके ऑर्डर भी लेना है, टेबल पे सर्व भी करना है, फिर कैश भी करना है, और जो टेक अवे के लिए आता है या फूड डिलीवरी के लिए आ रहा है उन लोगों को भी देखना है। और किचन में सिर्फ दो बंदे, सिर्फ दो बंदे, और टेबल जो है ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट टेबल, फिफ्टी से ज़्यादा सिक्सटी परसेंट टेबल जो फुल था।
सिर्फ दो बंद।
तो ये सब चीज़ यहाँ पे है। लोग ऐसा नहीं है कि सिर्फ देसी लोग ही ये कर रहे हैं, यहाँ के रहने वाले भी ये सब चीज़ कर रहे हैं और उन लोग को आदत है ये सब चीज़ के लिए। हम हमें क्या है, हमें उतना आदत नहीं है। हम अपने बैक होम कंट्री में देखते हुए आए हैं कि लाइक कस्टमर से ज़्यादा एम्प्लॉयज़ होते हैं कभी कभी, राइट।
अगर आप कहीं पे भी जाओगे के एफ़ सी मैकडोनल्ड्स कहीं पे भी अगर वीक डे में आप जा रहे हो तो आप देखोगे कि कस्टमर से ज़्यादा एम्प्लॉयज़ होते हैं कभी कभी बट यहाँ पे ऐसा नहीं है, यहाँ पे आपको बुलाया जाएगा काम करने के लिए तो अगर देख रहे हैं कि कस्टमर नहीं है तो आपसे ये रिक्वेस्ट भी कर सकते हैं कि अगर आप घर जा सको तो आप चले जाओ घर, ताकि उनका लेबर सेव हो पाए, ठीक है?
राइट
तो ऐसा ज़रूरी नहीं कि अगर आप फुल टाइम कर रहे हो तो आपको फुल टाइम आवर्स मिलेंगे, उस पर भी अगर कस्टमर नहीं है, सेल नहीं है तो उस पर भी आवर्स जो है कट जाते हैं कभी कभी तो ये सब चीज़ में ध्यान में रखना है, ऐसा नहीं है कि आप यहाँ पे आओगे आपकी जॉब लग जाएगी और सब चीज़ अच्छा अच्छा होगा।
कट सकते हैं। हम्म एग्जैक्टली
तो always prepare for the worst, ठीक है?
एग्जैक्टली
हमेशा आप अपने बुरे टाइम का मतलब क्या हो सकता है वो पहले सोचो, अच्छा तो होना ही होना है।
और हम हमारे कंट्री से बाहर हैं तो ऑब्वियसली हमें बहुत कुछ फेस करना पड़ेगा।
बिल्कुल।
तो वो चीज़ के लिए अपने आप को प्रिपेयर करके रखना चाहिए हमेशा।
बिल्कुल। तो यही सब बात था, हमें डिस्कस करना था, आप लोगों से शेयर करना था, तो आप लोग भी इस वीडियो को शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा, और अगर हमारे वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। आप लोग भी कमेंट सेक्शन में अपना ओपिनियन डालिए, आप लोगों का क्या ओपिनियन है जो Canada में रह रहे हैं उन लोग का, और जिन बैक होम कंट्री में अगर हमारे कोई व्यूअर्स हैं वो देख रहे हैं तो आप आप लोग आप लोग अपने भी ओपिनियन डालें। और बस यही है, तब तक के लिए बाय, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।
अल्लाह हाफिज़, दुआओं में याद रखना।